तो फ्रेंड्स फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम जानेंगे कि Euler का जो high load 3 wheeler commercial vehicle अभी अभी लॉन्च हुई है दिल्ली में, तो उसके बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स ये इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि अभी तक का जितने भी 3 व्हीलर इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स है वो कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन इस कंपनी ने एक कदम आगे बढ़ाते हुए इसका जो परफॉर्मेंस है वो ज्यादा बढ़ा दिया हुआ है। उसकी वजह से इन्होंने इस कमर्शियल गाड़ी का जो पेलोड कैपेसिटी है वो 600 से 88 kg का बताया हुआ है। लगभग 700 kg का वजन इस कमर्शियल व्हीकल के अंदर हम डाल के ले जा सकते हैं। कोई भी बिजनेस कर रहे हैं या वाटर बॉटल का या सिलेंडर का, तो ये कमर्शियल व्हीकल ये हाई लोड 3 व्हीलर आपको सूटेबल होने वाला है। तो इसके पूरे जानकारी हम इस वीडियो में जानेंगे फ्रेंड्स, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहना। और इसके अंदर छोटे मोटे जो कार्स है वो भी बताने वाला हूँ वीडियो को लास्ट में, और प्राइस भी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना अभी, और वीडियो को लास्ट तक देखना, और पसंद आए तो लाइक कर देना, और कुछ कहना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स इसके बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले इसके मोटर के बारे में बात करें तो 10.8 किलोवाट की मोटर हमें मिल रही है। इस वजह से हमारे को लोड उठाने का इस व्हीकल के अंदर कैपेसिटी बढ़ने वाला है, और साथ ही साथ 88.55 Nm का टॉर्क हमें मिल रहा है। तो अभी तक का जितने भी इलेक्ट्रिक जो 3 व्हीलर के है अभी तक का कोई नहीं दिया है, तो यहाँ पे लोग बहुत अच्छा काम किए हैं। और साथ ही साथ 688 kg से डाल के लगभग 700 kg डाल के हम 48 किलोमीटर स्पीड जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स बैटरी के बारे में बात करेंगे तो 12.4 किलोवाट की लिक्विड कूलिंग के साथ बैटरी देने वाला है। इसके अंदर भी इन्होंने पहली बार अभी तक 3 व्हीलर के अंदर जो कमर्शियल व्हीकल है इन्होंने पहली बार काम किया है। लिक्विड कूलिंग के साथ जो भी बैटरी मिलती है तो आपको बहुत फायदेमंद होती है। जैसे कि आप अगर एकदम गर्मी पे भी आप व्हीकल को चला सकते हैं, और साथ ही साथ जितना ठंड हो जाती है तो ठंड में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो इस वजह से हमारा जो बैटरी का जो लाइफ होने वाला है वो भी बढ़ने वाला है। और साथ ही साथ ये बैटरी है जो वाटर प्रूफ के साथ आती है, IPS 67 का सर्टिफिकेट भी है। और ये बैटरी के साथ हमारे को रेंज मिलता है वो 151 किलोमीटर का रेंज मिलता है हायर वेरिएंट के अंदर, और जो रियल रेंज मिलने वाला है वो 100 किलोमीटर मिलने वाला है, यानी लगभग आपको 100 किलोमीटर रेंज तो कंपलसरी मिलने वाला है। और इसके कैबिन की बात करें, फ्रंट लुक की बात करें, लार्ज वाइल्ड शील्ड मिलने वाला है, और साथ ही साथ डैशबोर्ड के अंदर आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का जो डिस्प्ले मिलने वाला है LCD का, उसके अंदर आप बैटरी परसेंटेज देख सकते हैं, और आप चार्जिंग का परफॉर्मेंस देख सकते हैं, और हाई स्पीड चार्जिंग का भी आप वहां पे इंडिकेटर देख सकते हैं, और साथ ही साथ जो राइट लेफ्ट इंडिकेटर होते हैं वो भी आपको वहीं पे मिलने वाले हैं। और इसकी ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में बात करें तो 190 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाला है। ये भी अच्छी बात है क्योंकि हम जो गड्ढों में चलाएंगे तो वहां पे हमें एकदम आसानी से निकलने का मौका मिलता है। तो फ्रेंड्स अभी तक का किसी कमर्शियल व्हीकल में डीजल के या इलेक्ट्रिक व्हीकल में अभी तक का किसी के अंदर फ्रंट व्हील के अंदर डिस्क ब्रेक नहीं है, लेकिन इस कंपनी ने एक कदम आगे बढ़ाते हुए यहाँ पे फ्रंट व्हील के अंदर आपको 200 mm का डिस्क ब्रेक दे रही है। तो ये भी एक नया स्टेप और नया इनोवेशन कह सकते हैं आप। और चार्जर की बात करें तो फ्रेंड्स इसके अंदर 3.3 किलोवाट्स का चार्जर ऑन बोर्ड मिलने वाला है, यानी गाड़ी के साथ आपको मिलने वाला है। और इस चार्जर से आपको 4 से 5 घंटे के अंदर आपकी व्हीकल फुल्ली चार्ज हो सकती है घर के अंदर। इन्होंने डीसी फास्ट चार्जिंग का भी इन्वेंट किया है फ्रेंड्स, ये भी अभी तक का पहली बार इन्होंने इस व्हीकल के अंदर लगाया है। तो इन लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है इस 3 व्हीलर कमर्शियल व्हीकल के अंदर। और साथ ही के साथ इन्होंने सेफ्टी के मामले में एक फ्रंट में हेडलैम्प जो है प्रोजेक्टर लैम्प दिए हैं, तो ये भी कुछ नया लुक, यूनिक लुक होने वाला है। अभी तक का जो कितने भी इलेक्ट्रिक 3 व्हीलर है उसी के अंदर इतना शानदार लुक नहीं देखने को मिलता है। अब तो इन लोगों ने डिजाइन को भी ऐसे ही बना के रखा है कि अभी तक का जितने भी डीजल ऑटो या पेट्रोल ऑटो आप चला रहे हैं तो वही लुक आने वाला है, लेकिन यहाँ पे प्रोजेक्टर लैम्प होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इन सारे ऑप्शन के साथ एक ऐप भी मिलने वाला है। इसके अंदर आपको बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में पता चलेगा और जो गाड़ी का मेंटेनेंस है उसके बारे में मालूम पड़ेगा। और साथ ही साथ आपका कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं तो उसी के अंदर आपको अपडेट होने वाला है। और नियर बाई जो चार्जिंग स्टेशन होते हैं वो भी आपको उसे आपके अंदर पता चलेगा और आप उसी के अंदर आप चार्जिंग स्टेशन को भी बुक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके अंदर वेरिएंट की बात करें तो 4 वेरिएंट आते हैं जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। और साथ ही साथ इसके अंदर कलर के वेरिएंट बात करें तो एक ही कलर आता है व्हाइट कलर, और दूसरे कलर शायद फ्यूचर में इन्होंने बढ़ा सकते हैं। अभी के मार्केट के हिसाब से इन्होंने के पास से एक ही कलर ऑप्शन है जो व्हाइट है। और साथ ही साथ वारंटी के तौर पे 3 साल दिए हैं इन्होंने गाड़ी के मामले में, और बैटरी के मामले में 3 साल गारंटी मिल रही है और साथ ही साथ 2 साल आप एक्सटेंड भी कर सकते हैं। और चार्जिंग के मामले में इस कंपनी के स्टेशन के ऊपर आपको 6 महीने तक फ्री चार्जिंग मिलने वाली है। फाइनली इसकी प्राइस की बात करें तो फ्रेंड्स इसके जो प्राइस है, स्टार्टिंग प्राइस है 3,50,000 के करीब करीब है फ्रेंड्स, ये स्टार्टिंग प्राइस है और वेरिएंट आएगा तो उसके अंदर बढ़ सकती है। और साथ ही साथ ये गवर्नमेंट की सब्सिडी सब कुछ जाने के बाद ये प्राइस पड़ रहा है, तो आपको इतना प्राइस में EMI करा सकते हैं या डायरेक्ट पे करके भी आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स पूरे हाईलाइट एक बार देख लेते हैं फ्रेंड्स। इसके अंदर जो पहली बार 688 kg load उठा सकते हैं। अगर आप सिलेंडर पहुंचाने का काम, वाटर बॉटल डालने का काम, कुछ लोड उठाने का काम या आप डिलीवर करने का काम कर रहे हैं तो ये व्हीकल आपको सूटेबल होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर लोड का जो कैपेसिटी अभी तक का किसी इलेक्ट्रिक व्हीकल में नहीं मिला है। ये भी एक हाईलाइट हो गया। और दूसरा फ्रेंड्स इसके अंदर 88.55 Nm का टॉर्क आपको मिलने वाला है, इससे भी आप चढ़ाव चढ़ने का जो कैपेसिटी है वो भी बढ़ जाता है। तीसरा फ्रेंड्स इसके अंदर जो रेंज है 151 किलोमीटर आपको मिलने वाला है, ये भी एक फायदेमंद बात होती है फ्रेंड्स। चौथा 12.4 किलोवाट की लिक्विड कूलिंग के साथ बैटरी मिल रही है, यानी आपको बैटरी जो है खराब होने के चांसेस कम होते हैं और बैटरी की लाइफ है वो ज्यादा मिलने वाली है। साथ ही साथ बैटरी के गारंटी भी मिलने वाली है, मेंटेनेंस गारंटी, परफॉर्मेंस गारंटी आपको 3 साल तक मिलेगी और एक्सटेंशन भी 2 साल तक हो जाएगी, यानी पूरे 5 साल तक आपको बैटरी के ऊपर गारंटी मिलने वाली है। पांचवा फ्रेंड्स इसके अंदर डीसी फास्ट चार्जिंग मिलने वाली है, ये भी अभी तक का इलेक्ट्रिक व्हीकल में नहीं आया, लेकिन इन्होंने इसके अंदर ऑप्शन दे चुके हैं। और छठवां फ्रेंड्स इसके अंदर फ्रंट व्हील के अंदर 200 mm डिस्क ब्रेक मिलने वाला है, अभी तक का कोई भी व्हीकल के अंदर 3 व्हीलर के अंदर नहीं है।
इवन डीजल के या पेट्रोल के भी ऑटो देख लेते हैं तो डिस्क ब्रेक नहीं है, लेकिन जो पहली बार इन्होंने इसके अंदर हमें प्रोवाइड किया है, ये भी बड़ी बात है। तो फ्रेंड्स इसके खामियां की बात करें तो फ्रेंड्स इसके अंदर खूबियां तो बहुत है फ्रेंड्स, बहुत सारे अच्छे ऑप्शन है, बहुत सारे हाईलाइट काम किए हैं इन्होंने, लेकिन प्रॉब्लम्स है जो हमें छोटे मोटे प्रॉब्लम है उसके ऊपर भी ध्यान देता तो एक परफेक्ट व्हीकल बन जाती है। पहली बार तो इन्होंने एक कमर्शियल व्हीकल में लॉन्च किया है, साथ ही साथ इन्होंने पैसेंजर में भी लॉन्च करना चाहिए था। ये कैपेसिटी के साथ, ये गाड़ी परफॉर्मेंस के साथ पैसेंजर में लॉन्च करते तो शायद और ज्यादा इनका मार्केट कैप्चर हो जाता। और दूसरा फ्रेंड्स इसके अंदर जो बैक साइड आप देख सकते हैं, बैक साइड उतना देखने को खास नहीं मिल रहा है और पीछे की साइड इन्होंने डिजाइन के ऊपर ध्यान नहीं दिया है, सिर्फ सामने के और डिजाइन के ऊपर काम किया है, लेकिन पीछे की साइड भी काम करना चाहिए था। आप देख सकते हैं एक्स्ट्रा जो स्टैंड लगा के इन्होंने बैक लाइट और इंडिकेटर्स सब कुछ दिए हैं, लेकिन वो उतना खास नहीं दिख रहा है फ्रेंड्स। तो पीछे के मामले में थोड़ा डिजाइन का काम करना चाहिए था इन्हें। और तीसरा फ्रेंड्स अभी तक का जितने भी इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर या कोई भी व्हीकल मिल रही है वहां पे टच स्क्रीन मिल रही है और 7 इंच का डैशबोर्ड भी मिल रहा है, साथ ही साथ LED screen मिल रही है। लेकिन यहाँ पे जो पुराना वाला LCD screen वो भी ब्लैक एंड व्हाइट का आपको मिल रहा है, तो इसके अंदर भी आप कुछ काम कर सकते थे। और प्राइस भी ज्यादा है तो यहाँ पे स्क्रीन भी जो थोड़ा अच्छा देना चाहिए था, वहां पे भी इन लोग को काम करना चाहिए था। और चौथा फ्रेंड चार्जिंग का जो पॉइंट है वहां पे बड़ी दिक्कत आने वाली है, क्योंकि फ्रेंड्स आप चार्जिंग लगाते टाइम एकदम बैठ के चार्जिंग लगाना पड़ता है। एक बात यह है कि अगर कमर्शियल व्हीकल है, कहीं पे हम काम पे रोड पे लेके जाते हैं तो चिक्कड़ भी होता है, कुछ भी कहीं पे भी गड्ढों पे वहां पे जाते हैं तो चिक्कड़ कचरा सब कुछ आता है, तो चार्जिंग के मामले में आपको बैठ के लगाना पड़ता है, तो वहां पे भी ये लोग ध्यान देना चाहिए था। साइड में कहीं सेफ्टी जगह दे सकते हैं, एकदम नीचे दिया वहां पे धूल कचरा सब कुछ जाता है और चार्जिंग लगाने में भी कुछ दिक्कत आ सकती है, नीचे बैठ के फिर से लगाना पड़ता है। और साथ ही साथ इन्होंने फास्ट चार्जर को जो सेफ्टी कैप होता है वो कैप भी नहीं दिया, लेकिन ये छोटी सी बात है, कैप को देना चाहिए था, कचरा वगैरह पानी वगैरह जाए तो शॉर्ट सर्किट भी होने का चांसेस है, तो वहां पे भी इन लोगों ने ध्यान देना चाहिए था। और कलर की वेरिएंट बात करें तो फ्रेंड्स अभी तक का इन्होंने एक ही कलर को लॉन्च किया है, शायद फ्यूचर में इन्होंने कलर बढ़ा सकते हैं, लेकिन अभी तो व्हाइट कलर में इन्होंने व्हीकल को लॉन्च किया है। ये भी एक प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि हम इतना बजट लगा के एक कलर चूज करने में जाएंगे तो ये एक ही व्हाइट कलर है, तो वहां पे कुछ 2-3 कलर और दे सकते थे, तो वो भी काम करना चाहिए था इन्हें। और सबसे बड़ी दिक्कत ये है फ्रेंड्स, इसका जो बजट है वो बहुत ज्यादा है एक मिडिल क्लास मैन के लिए, और कोई भी वो बिजनेस कर रहा है तो इतना बजट लगा के ये व्हीकल को लेना सोचने की बात है। तो यहाँ पे भी ये लोग काम कर सकते थे, थोड़ा बजट भी कम करना चाहिए था, लेकिन ये लोग जो ऑप्शन दिए हैं वो ऑप्शन के हिसाब से प्राइस सूटेबल है, लेकिन जो खरीदने वाला है उसके हिसाब से थोड़ा ज्यादा है। ये मेरा फीडबैक समझ सकते हैं फ्रेंड्स। तो कंपनी को भी अगर वीडियो मिल जाएगी तो ये फीडबैक के जरिए ले और इसको पे भी काम करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। तो फ्रेंड्स ये था वीडियो, और अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और कुछ मिस हुआ तो कमेंट कर देना, और साथ ही साथ ये भी कमेंट कर देना फ्रेंड्स इस व्हीकल के साथ अभी जो लीडिंग कंपनी है उस व्हीकल को कंपेयर करना चाहिए क्या, ये भी कमेंट कर देना, उसको नेक्स्ट वीडियो में लेकर आने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, until then bye bye and see you soon.